कुंडम मंडलवत कृत्वा चाष्टम्याम समपोषित। इसमें इतने बड़े फल की बात कही गई है। नवमी को यदि कोई यज्ञ हवन करता है तो उसका हवन कुंड अष्टमी को ही बन जाए। अष्टमी, ये नहीं कि कल ही हवन होगा और उसी समय तुम गोबर का पला लेके चलोगे, ईंटें लेके। वरना कुंडम मंडलवत कृत्वा चाष्टम्याम सपोषितः, एक दिन पहले से हवन कुंड बना दीजिए, वो सूख जाए, उसको गेरू से, उसको पहले गैया के गोबर से लिपाई करें और इसको कलई जानते हैं आप, चूना, चूना से इसको पोतने की भारी महिमा है। माता दुर्गा का हवन कुंड त्रिकोण हो तो वो और ज्यादा प्रभावशाली है, जिसमें चौथी भुजाई न हो, तीन भुजा। नारायण के लिए चतुष्कोण है, माँ के लिए तीन भुजा का कुंड बहुत ज्यादा प्रभावशाली है। नवम्याम शुक्ल पक्षस्य रजोबी पंच भिन्नर। माता दुर्गा के जितने भी भक्त हैं सुने, अष्टमी की रात्रि को आप हवन करते हैं, अच्छी बात है। माँ के यदि भक्त हो तो नवमी को भले ही थोड़ा हवन करें। पुराण में भगवती महात्म्य में वर्णन है कि मैया नवमी के यज्ञ से हवन से भारी प्रसन्न, नवमी को यज्ञ।